पूरे साल तक कर सकते हैं तो आई चलिए इसका इस्तेमाल हमको कैसे करना है बनाना शुरू करते हैं चलते हैं किछन में देखते हैं इसको कैसे बनाना मिलकर बनाते हैं कि चलिए और देखते हैं कि अंकि अबीक अहीं हैं आम की बहुती टेष्टा गणिजन अंत्य विचम चलिए पिलू कहले हैं अब हम इसको जार में डालकर इसका पल्प बना कर तियार कर लेंगे हमारा तीन कटोरी तीन आम हैं तो हमें तीन कटोरी ही चीनी डालनी हैं दोस्तो आज हम ऐसी रेशिपी बनाने जा रहे हैं जिसको आप स्टोर करके साल भर तक अब आपको आम खानने के लिए कोई दिक्कत नहीं होगी थालियों में फैला देंगे इस तरीके की थाली लेंगे जब हम चीनी और आम बराबर से मिक्सी के जार में डालकर इसका पेस्ट बना कर तियार कर लेंगे तो थालियों में इस तरीके से पतला पतला फैला देंगे आपका पेस्ट दो थालियों में आए दिन था किएगा इस बात का ध्यान रिखेगा दोस्तों हमको आपको फिर से बनानी पड़ रही है क्योंकि हमारी क्लिप मिस हो गई थी इसलिए हम आपको एक्स्प्लेइन कर रहे हैं फिर से आगी का वीडियो आपको मिल जाएगा हमारे मिलेगा पुरा है क्योंकि ये वीडियो मेरा मोबाइल मेरा खराब हो गया तो क्लिप्स हमारी खराब हो गी थी मुझे नहीं मिली इस तरी हम आपके साथ फिर से शेयर कर रहे हैं फिर से हम बता देखेंगे तीन पतला-पतला फैलाएगा और इसको पंके की हवा में ही सुखाएंगे फिर उसके बाद हम आपको दिखाते हैं देखिये आम का पल्प मिक्स करकी हमने सूखने के लिए प्लेटों में लगाया था यह आज दूसरा दिन है हमने इसको सूखने के लिए रखा था आप इसको फिर से mix कर देंगे, दोनों थालियों को और फिर से फैला देंगे, इस बात का ध्यान लेगा और आप इसको दून में तो सुखाईएगा नहीं, बना हमारी चासनी जो हम recipe बनाएंगे, इससे जिसको साल भर तक हमें store करके रखेंगे, वो बिल्कुल खराब हो जाग और इसको फिर से हम राय होने के लिए रख देंगे, हम आपको इसी तरीके से दूसरी भी करके दिखाते हैं, और layer जो है पतली पतली फैलाईएगा, इससे हमारी recipe जल्दी बन कर त्यार होईगी, देखिए हमने mix कर दिया, इसको फैला देंगे, और फिर से इसको हम सुखने क लिए छोड़ दें, यकीन मनी है दोस्तों, इस recipe को एक बार जरूर बना कर, try कीजिएगा, आपको पूरे साल तक आम का मज़ा मिलेगा, तो इसको बनाये, कतो एक बार बनता है, जब यह हमारे recipe, यह फालित से बिल्कुल, जो हमने यह पल्प डाला है, चीनी मिला कर, जब य आपके साथ मिलते हैं, थोड़ा इसको patience रगना पड़ेगा, recipe तो बनने में time लगेगा, मगर यह recipe, एमेजिंग बन के स्तियार होती है, यह दिखिए, mango और चीनी मिला कर, हमने दूप में सूखने के लिए रखा था, फ्रेंट्स, इसको total सूखने में 5-6 दिन लग गए, यह powder यह हमारा सूख कर बिल्कुल तयार हो गया है, अब हम इसको जार में डाल कर, पीस लेंगे, इसका महीन powder बना लेंगे, यह दिखिए, हमने इसको पीस लिया, यह हमारा कितना fine powder बनके तयार हो गया है, इसी तरीके से बाकी का बचा हुआ भी हम पीस के तयार कर लेंगे, यह हमने जार में पीस कर, इसको fine paste बना कर तयार कर लिया, अब आप इसको कभी भी इस्तिमाल कर सकते हैं, चाहें आप ice cream जबाईए, कुलपी जबाईए, mango shake बनाईए, milk shake बनाईए, कुछ भी बनाईए, हम यह हम आपको इसको mango, milk भी बना कर दिखाते हैं, और हम हम इसकी अंदर इक चम्मचिये, mango powder डालेंगे, इसको अच्छे से mix कर देंगे, यह देखा हमारा mango shake बनाईए, शेक बनाईए, आप इसको कभी भी इस्तिमाल कर सकते हैं, बच्चों को देना हो, आप अगर आप चाहें, तो इसके अंदर dry fruits में गराभी डाल सुतने हैं, लेकिन हम इसके बनाएगा और comment में बताएगे कि आपको बनाई हुई हमारी यह recipe कैसी लगी और अभी तक आपने हमारे चैनल से subscribe नहीं किया, तो चैनल को subscribe बेले कैनल पर प्रस्ट और वीडियो को friends और family के साथ share किजिएगा, दुस्तों हम अपने चैनल पर daily इसी तरीके की नही नही और आस and recipe लाके रहे तो मिलते है अगना वीडियो किसा, thanks for watching, bye bye